अध्यों बच्चों, बस सारी मानने दो बागस मेरा दियों तो मैं वापस आगे हूँ दूसरे वीडियो के साथ एकसा पांच के बच्चों अपने वितार दू करो उससे पहले एक बाग सुना जब आपको किसी की आज के दिन में जब आपको किसी की रात आतीने अथ हैं तो आप क्या करते हो मोबाइल बताते हो नमबर डायक करे हो उसे बाग कुए हैंना लेकिशन पहले क्या हो जा था ऐसा नहीं हो था द्धा इनगी हो जब किसी की याद आता हो ता है और आप calidad होता है तो और हम क्या करते थे कि चिख्थी लेक्दे थे थाrences तो उस चिथी में हम अपका डिटेर्स मतलब सारे बाते लिखते थे और क्या करते थे भैज देते तो जब चिथी भैज देते वो जाकर दो या तीन या चार दिन भी लग जाता था पूंचने में लेकिन आज क्या होता है एक ही छटके से हम फोन कर देते हैं और बात कर देते ना फिर हम वर्संब पर मैसेज भी कर देते हैं लेकिन पहले हिसा नहीं होता था पहले चिथी में साब कुछ हम लिख कर भैसते थे और वह बहुत ही अच्छा हमारा गम दिन ता जहाँ चिप्दियूं का इस्तमाल किया ज़ुज़र था। और जबकिन हमारे नाही दाटी… वहाँ से हमारी लिए चिप्दिया आता था, तो हम अपछों बहुती ज़्यादा उखिस सें इत्रचाइने करते थे कि कभ उनके बास, से हमारे लिए चिप्दिया आइкой, और हम कभ उसको खोल कर पढ़े लेकिन आप क्या करते हो कि मोबाइल यूज करते हो, बेभार करते हो तो मैं ये बोलना चाहती हूँ कि कभी-कभी चित्थी भी लिख लिया करो कभी-कभी अपने नागी, दादी या पिर किसी बड़े भाई को घर में भी चित्थी लिख कर दिया करो तकि आपको चित्थी कैसे लिख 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 ये भी आजाए तो और वह भी आपके जो बड़े भुजुद्य वह भी पढ़कर फुश हो जाएगे और वहाँ पे लिख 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 ठीक है, नप्रम कुछ हो गया, यहां पर क्या है दिना, दिना को हचार तारीख तो यहां पर एक तारीख किया गया है, 14-9-2-7 तो आज क्या तारीख क्या है? 14-6-2-0-3-2-7 तो आप जब लिख रहे हो, चिस दिन लिख रहे हो, उस दिन का तारीख दाओगे और उस दिन और आप कहां से हो, नप्रम पूर्श हो, तो आप पर नप्रम पूर्ब लिखोगे उसके बाएं तरब देखो, बाएं तरब मतलब पूरा ऐसे, ऐसे नहीं, ठीक है उसके पोड़ा सा नीचे, पूरा सीधा नहीं हाँ, पोड़ा सा नीचे, यहां पर आप लिखोगे, यहां आप कहां और किसको चित्थी भेज रहे हो, यहां पर क्या है? पूजी और पिताजी, तो यह जो है यह अपने पूजं़ पिताजी को छित्री भेज रहो है लेकिन अगर आप पापा को नहीं बल्गल आपने मॉंपी को या फिर आपने बड़े भाई को छाची को, दादी को, नानी को जिसकिसी को भी भेज रहा हो उसका नाम आपर लिखोगे तो मैं उसी के जैसका ही उदारण दे रहे हूँ, देखो, यहां से तोड़ासा नीच है हाँ, ठीक है? पुझ्य पिताजी, तो पिताजी आप से बड़े हैं, जो भी आप अगर किसी बड़े को, आप से किसी बड़े को अगर आप चिठ्या लिख रहे हो, तो आप पर क्या लिखोगे? पूजियो पिताजी, क्योंकि पिताजी आपसे बढ़े हैं, और अगर आप इसी छोटे से छोटे से चिथिया लिखने हो, छोटे को भेज रहे हो, तो आप लिखोगे, प्रियो उसका नाम लिखोगे, ठीके, तो वहाँ पर लिखा क्या है, सागर प्रणाम, तो जैसे भी आप जिथिया लिखने हो, पिताजी को लिखने हो, तो करना करना तो जरूए है, तो उसके बाद यहाँ पर क्या लिखा है, देखो, किताब देखो, आपका पत्र आज ही मिला, तो यह जिसका नाम क्या है, ए दिनेस, ए दिनेस को क्या हुआ है, कि उसके पिताजी तो मैं यहां पुसल से हूँ, मतलब मैं यहां पर अच्छे से हूँ, अच्छा हूँ, किसने, कौन बोल रहा है यह, दिनेस बोल रहा है अपने पिता को, लिखकर चित्थी के माध्यम से वो भेजना चाहता है, यह जानकर मुझे कुझी हुई कि आप सब वहां सब इसल है, जै आप सब अच्छे ने यह सुनकर मुझे कुझी मुझे है, तो मैं यहां अच्छी तरह पढ़ रहा हूँ, अब हमारी त्राइमासिक परिक्साएं हो रही है, मैं अच्छी तरह लिख रहा हूँ, हमेशा के तरह इस बार भी मैं सबसे अधिक अंक राप्त करूंगा, मेरी लिखा है कि मैं यहां पर सफुसल से हूँ, और अच्छी से पढ़ाई करा हूँ, जैसे कि हमारा क्रेमासिक परिक्सा चल रहा है, मैं उसमें भी अच्छी तरह लिख रहा हूँ, हमेशा की तरह मैं बहुत भी अच्छा अंक का मतलब मार्ट, हमेशा अच्छा अंक प्राप् आप चिंता ना करें, ये कौन लिखना है दिनेज अपने पिता जी को लिख रहा है, तो अगर आप किसी और की पारे में कुछ और आपका इमाद में हो, कुछ और लिखना चाहते हो, तो भी आप इसके चिप्खी की सरीर इता है इसको, जो बीच में आपका कारण जो होता है, आप क्या कारण बताते हो, उस कारण को चिप्खी की सरीर होके बोला जाता है, तो यहां पर उसने ये कारण बताया कि वो चिप्खी पाकर दूसे और आपका चिप्खी उसको में लिए, तो अगर आप कुछ और भी लिख सकते हो, कि मुझे कुछ पैसों की ज़र्वरत है, म उसकी बाद जो दूसरा धारा के उसमें क्या लिखाया देता, दूसरा जो है, वहां पर छूटियों में मैं अपने मित्र सुरेश को साथ लेकर आना चाहता हूं, इस पिसर में मैं आपको, मैं आपकी आग्या लेना चाहता हूं, तो यह बोल रहा है दिलें सबने पिता को, क अपके जब छूटिया चल रा है, तो इस चूटियों में मैं अपना जो दोस्त है, उसका Representatives, उसका नाम है सुरेश, तो मैं अपने disrupt सुरेश को अपना घर लेकर आना चाहता हूं, इस पिसर में आपकी आग्या लेगा चाहता हूं, तो आप अगर मुझे अनुमती देवे तो मैं अपना दोस्त को लेकर आपके घर, मतलब हमारे घर छुट्यों में रहने के लिए आ जाऊँगा, ठीक है, आसा करता हूं कि आप मेरी प्राथना स्विकार करेंगे, तो मुझे ये आसा है कि आप मेरी प्राथना को स्विकार करेंगे, और मुझे ये अनुक्ति दे फिता हूं और छुटिया और मैं आपने दोस्त के साथ अपने परिभाल धुर्ट। Kara spoke to his तो आप भी कुछ भी आपके जो कारण होता है वो आप लिप होगे ठीक है तो उसके बाद माता जी और दादी जी को प्रणाम कर गये तो आपके घर में जो बड़े है को बड़ों के लिए प्रणाम और चोटों के लिए मैंरा विया एसा कोड़न चाहिए यहां पर नीचे, ठीके उसके बाद यह हो गया, चिप्ति का सरी, हुआ, तो उसके बाद क्या दरोगे, मचों आपना, जिसको आप चिप्ति भेज रहे हो, उसका पता यहां पर लिखना है, नीचे पूरा, जैसे कि आपका चिप्ति का सरी खतन होता है, वहां से आप जा आपके लिखोगे उसके पाद आपके पिता के नाम किया है कि आप जिसको भेज रहे हो यहां पर आपके माता को भेज रहे हो आपके चाची को भेज रहो नामी को भेज रहो तादी को भेज रहो मामा को भेज रहो उसका वो जहां पर रहते हैं उनका पता यहां पर लिखोगे ठीक है यहां पर आप उनका पता पता के नीचे उसका उनका नाम यहां पर लिखोगे ठीक है उसके बाद वो कहां पर रहते हैं जैसे कि ओरिसा में है या फिर रामरा में है या फिर महरास्टर में है उसके बार यहां पर वह लेते है, वह लेते हैं, वह लेते हैं, और क्या करोगे, उसका घर का नमबर जो भी आपको पता है, और उसका पीन कोर नमबर, जैसे कि हमारा नमपर मुद का नमबर यहां पर सारे प्लिक होगे ठीक है उसके बाद यहां जो चित्थी भेज रहा है उसका नाम उसका गाउं का नम्यां पर है और तारिक है उसके नीचे आप लिखोगे कि आपका प्रिया पुत्र अब अब शुद्र पुत्र हो या पुत्री हो अब जो बिखोगे उसके बाद अपका नाम इंड्या और यहां का लिखोगे जैसे कि इसका नाम इंड्या यहां पर लिखोगे, तो इसी तरह इसको देखो और लिखने की कोशिज करो, घर में ही अपने मापा पापा को लिख कर लिख कर एक चुछिया तो ताथी आपको अभ्यास हो जाए, ठीक है बत्रो, आज के लिए इतना ही, समता आउच भी देखके पढ़ना, ठीक है, आज के ल